नमस्कार, स्वागत है आप सभी का DECODE EXAM में। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के लिए हम लोग सामान्य हिंदी के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे थे मॉक टेस्ट के माध्यम से। तो आज इस सीरीज में ये तेईसवां मॉक टेस्ट है, जिसमें हम लोग सामान्य हिंदी के तीस प्रश्नों को पूरी व्याख्या के साथ हल करेंगे और महत्वपूर्ण तथ्यों को डिस्कस भी करेंगे। अगर आप नए हैं या पहली बार इस सीरीज को देख रहे हैं तो इस सीरीज को आपको बिल्कुल शुरुआत से प्लेलिस्ट में जाकर जो है देखना चाहिए, जिससे आपकी हिंदी की तैयारी जो है अच्छी हो सके। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं, अगर आप समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे वीडियो लेक्चर प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं और वीडियो लेक्चर प्रोग्राम में आपको जो है ऐप के माध्यम से वीडियो कोर्स प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें सभी टॉपिक्स जो कि आपके पाठ्यक्रम में दिए हैं उनके Video Lectures दिए जाते हैं, PDF में Notes प्रोवाइड किया जाता है, साथ में आपको Test Series दी जाती है। और बाकी जानकारी के लिए आप इस नंबर पर यानी nine five zero six seven four two five four six पर WhatsApp कर दीजिए, RO/ARO Foundation course लिख के आपको सारी जानकारी रिप्लाई में दे दी जाएगी। शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। इसमें चारों वाक्यों को पढ़िए और इसमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है ये आपको बताना है। तो ध्यान से आपको पढ़ना पड़ेगा, जो जिससे आप जो है सही उत्तर तक पहुंच सके। नौकर आटा पिसवाने गया है, क्या ये वाक्य सही लग रहा है आपको? क्योंकि आटा नहीं पिसवाया जाता है, गेहूं पिसवाया जाता है, चावल पिसवाया जाता है, जौ पिसवाया जाता है, जिससे आटा बनता है। तो आटा पिसवाना जो है बिल्कुल गलत है। एक गुलाब के फूल की माला ले आओ, तो एक गुलाब का कोई भी माला नहीं बन सकता है। यहाँ पर जो है पदक्रम संबंधी गलती है। गुलाब के फूल की एक माला ले आओ, ये एक जो है अगर यहाँ पर होता तो ये बिल्कुल ठीक होता। यहाँ सर्वोत्कृष्ट ज्वर की चिकित्सा होती है, तो ज्वर कोई सर्वोत्कृष्ट नहीं होता है, चिकित्सा सर्वोत्कृष्ट होती है। तो यहाँ पर भी जो है पदक्रम संबंधी अशुद्धि है इस वाक्य में। अगला जो है अंतिम हमारे पास विकल्प बचा, परमात्मा के अनेक नाम हैं, इसमें कोई भी गलती नहीं है, बिल्कुल ठीक है ये, और यही आपका जो है सही उत्तर है। तो नौकर गेहूं पिसवाने गया है, ये ठीक रह सकता था, आटा जो है यहाँ पर प्रयोग नहीं किया जाएगा। इसके बाद जो है फिर से एक बार देख लीजिए, गुलाब के फूल की एक माला ले आओ, ये वाक्य शुद्ध होगा क्योंकि फूल गुथकर, कई फूल गुथकर एक माला बनते हैं। और यहाँ ज्वर की सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा होती है, ये सी ऑप्शन जो हमारा था उसका शुद्ध वाक्य है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है। इसमें से भी हमको केवल शुद्ध वाक्य को देखना है कि कौन सा वाक्य हमारा शुद्ध है।
सभी में एक ही जैसा लिखा हुआ है। इसमें आपको वचन संबंधी, लिंग संबंधी बहुत सारी गलतियाँ मिलेंगी। जो सही वाला वाक्य है वो आपको बताना है। अगर आपको लगता है कि आपको पढ़ने में समय लग रहा है तो आप वीडियो को पाउस करके इसका उत्तर आराम से सोच समझकर दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूलें हो जाती हैं। और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, अगर आप लोगों ने पुराने प्रश्न पत्रों को देखा होगा। जो विकल्प ए और बी थे उनमें सार्वनामिक त्रुटि थी और विकल्प सी में वचन संबंधी त्रुटि है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? अब इसमें से आपको एक शुद्ध वाक्य बताना है कि कौन सा वाक्य शुद्ध है। यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है, तो ये भी जो है गलत है। आगे बढ़ते हैं, संपूर्ण देश भर में निराशा छा गई। अब यहाँ पर देखिए आप, संपूर्ण और भर एक साथ प्रयोग नहीं होगा क्योंकि दोनों का जो है लगभग मतलब एक जैसा होता है। भाई ने भाई के साथ सलाह की, ये भी गलत है। तो सही उत्तर क्या है? सही वाक्य आपका जो है वर्तनी और वाक्य की दृष्टि से शुद्ध है। कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, यानी पत्र का उत्तर शीघ्र दें। अब विचार कर लेते हैं क्या क्या गलती थी। तो कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, ये शुद्ध जो है वाक्य था। बाकी जो शुद्ध वाक्य इस प्रकार से होंगे, व्यर्थ की बात करने से कोई लाभ नहीं है। और आप क्या दिया हुआ था आपके प्रश्न में, यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है। दूसरा आपके प्रश्न में दिया था संपूर्ण देश भर में, तो यहाँ पर या तो संपूर्ण लिखा जाएगा या देश भर में लिखा जाएगा, दोनों एक साथ नहीं लिखा जाएगा। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है संपूर्ण देश में निराशा छा गई। इसके अलावा इसका और एक शुद्धतम रूप हो सकता है, अगर आप संपूर्ण भी हटा दीजिए, क्योंकि देश का मतलब ही जो है क्या है कि पूरे देश की बात हो रही है, तो देश में निराशा छा गई, ये इसका शुद्धतम जो है वाक्य लिखा जा सकता है। लेकिन संपूर्ण या देश भर में भी इसके साथ चल सकता है, बस वो एक साथ नहीं चल सकते हैं। भाई ने भाई को सलाह दी, या तो ये लिख सकते हैं हम, या जो है भाई ने भाई से सलाह ली, तो ये जो है इस प्रकार से सभी के शुद्ध वाक्य हो गए। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य शुद्ध है। अब इसमें से भी आपको एक शुद्ध वाक्य बताना है। तो चलिए नीचे शुरू करते हैं। आप तो अंतर्ध्यान हो गए, सबसे पहले अंतर्ध्यान की वर्तनी देखिए गलत है, यानी ये हमारा आउट हो गया। पंत जी को षष्ठ मूर्ति पर रूपांबराकृति भेंट में दी गई, ये भी गलत है, यहाँ फुल स्टॉप भी नहीं है। भोजन बहुत गरिष्ठ था, ये भी गलत है क्योंकि गरिष्ठ यहाँ पर गलत लिखा हुआ है। उसने मिष्टान्न खरीदा, मिष्ठान्न जो होता है वो गलत होता है, मिष्टान्न उसका शुद्ध रूप है। तो ये हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही है वर्तनी और वाक्य की दृष्टि से। बाकी जो है गलतियाँ देख लेते हैं। गरिष्ठ जो है और गरिष्ठ दोनों ही शुद्ध होते हैं वैसे, किंतु भोजन के संबंध में गरिष्ठ को ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है। और विकल्प डी में अंतर्ध्यान अशुद्ध शब्द है, इसकी जगह सही शब्द क्या होगा? अंतर्धान, ये शब्द जो है इसमें बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। इसमें से एक की वर्तनी शुद्ध है, उसको आप देखिए। कब इत्री सही लिखा है क्या? गलत लिखा है, वह पर छोटी की मात्रा नहीं होनी चाहिए। तदोपरांत भी गलत लिखा है, तदुपरांत इसका सही रूप होता है। पूजनीय गलत लिखा है, इसको पूजनीय या पूज्य लिखा जाता है। अंत्याक्षरी ये बिल्कुल सही लिखा है, तो ये हमारा सही ऑप्शन हो गया। फिर से देख लीजिए क्या क्या गलतियां थी। पूजनीय जो है वो इसका सही वर्तनी क्या हो जाएगा? पूजनीय हो जाएगा। तदोपरांत की जगह तदुपरांत हो जाएगा। और कवित्री जो सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है आज तक वाक्य वर्तनी शुद्धनी में किसी भी EXAM में, वो कवयित्री इस तरह से लिखा जाता है। अगला प्रश्न, किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? अब इसमें से ध्यान से देखिए, इसमें से किसकी वर्तनी अशुद्ध है, यानी तीन सही है एक गलत है, जिसका आपको पता लगाना है। निरनुनासिक बिल्कुल ठीक लिखा है, गत्यर्थ भी ठीक लिखा है, अंतस अंतश्चेतना ये भी ठीक लिखा है। छिद्रान्वेषी गलत है, क्या गलत है इसमें? सा जो है ये वाला प्रयोग नहीं होगा। कौन सा सा प्रयोग होगा? खटकोड़ वाला सा, ये जो है बिल्कुल सही है वर्तनी की दृष्टि से। अगला प्रश्न, जामुन का तत्सम रूप क्या है? जामुन का तत्सम रूप चारों विकल्पों को पढ़िए, यामुन, यामुण, जाम्बुड़, जम्बू। इनमें से सही उत्तर क्या होगा? जम्बू इसका सही उत्तर होगा। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। तो जामुन एक तद्भव शब्द है जिसका तत्सम हो जाएगा जम्बू। अगला प्रश्न, कौन सा शब्द तत्सम है? इसमें से तत्सम शब्द आपको छांटना है तीन तद्भवों के बीच से, यानी तीन तद्भव इसमें से हटाने हैं आपको। अक्षर क्या है? तद्भव है। अपजस तद्भव है। सुन्नर भी तद्भव है। तत्सम क्या है? शुश्रूषा, ये जो है तत्सम शब्द है। तो सुन्नर जो शब्द है इसका जो है तत्सम क्या होता है? सुंदर होता है। इसी तरह से अपजस का अपयश होता है, अक्षर का अक्षर होता है। ये जो है इस तरह से इनको लिखा जाएगा, ध्यान से देख लीजिए। निम्नलिखित शब्द में से तद्भव शब्द कौन सा है? यहाँ पर भी आपको एक तद्भव शब्द बताना है, तीन तत्सम शब्दों के बीच में दिया हुआ है, चारों ऑप्शंस को ध्यान में पढ़िए। दक्षिण, खटवा, खरजूर या घड़ा। तो इसमें से तद्भव शब्द कौन सा है? घड़ा जो है इसमें तद्भव शब्द है। घड़ा का जो है तत्सम शब्द क्या होता है? घट होता है।
दक्षिण, खटवा व खरजूर, इन पे बात कर लेते हैं। इनके तद्भव शब्द भी आपको जाने चाहिए। दक्षिण का दाहिना होता है तद्भव, खटवा का खाट होता है, खरजूर का खजूर होता है। अगला प्रश्न, स्कंद का तद्भव शब्द इनमें से कौन सा है? स्कंद मतलब आप जानते हैं, अगर मैं बता दूंगा तो आप उत्तर तक पहुंच जाएंगे, तो पहले उत्तर को जान लीजिए। स्कंद का जो है तद्भव होता है कंधा, यानी हमारा शोल्डर। बाकी सभी जो है इससे संगत नहीं है। तो स्कंद का तद्भव जाएगा कंधा, जो कि बिल्कुल सही होगा। स्तंभ जो आपके उसमें दिया था विकल्पों में, उसका तद्भव रूप खंभा होता है। अभ्यंतर, अभ्यंतर दिया था, इसको आभ्यंतर भी लिखते हैं, दोनों ही शुद्ध वर्तनी शब्द हैं और इसका जो है दोनों का ही तद्भव भीतर हो जाएगा। चौपाया जानवरों के लिए प्रयोग होता है जिनके चार पांव होते हैं, तो इसका तत्सम हो जाएगा चतुष्पद। चलिए अगला प्रश्न लेंगे हम। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? अब इसमें से एक तत्सम शब्द आपको बताना है, तो इसमें से तत्सम शब्द देखिए ध्यान से, नेह, तपसी, दाख या निम्ब में से तत्सम शब्द बताना है। तो इसमें से तत्सम आपका हो जाएगा निम्ब, सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। निम्ब का तद्भव क्या होगा? नीम होगा। नीम जो है, जो हम लोग विभिन्न प्रकार से यूज करते हैं पौधे पौधे को, पेड़ को। तो बाकी पे विचार कर लेते हैं, नेह, तपसी और दाख। नेह का जो है तत्सम क्या होगा? स्नेह होगा। तपसी का तपस्वी होगा। दाख का द्राक्षा होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों का संगत युग्म जो है कौन सा है, ये आपको बताना है, यानी जो सही है, सुमेलित है, वो आपको जो है बताना है। खपट का खोपड़ी, सख्तू का सत्य, पर्यंक का पलंग, घोटक का घड़ा। कौन सा सही है इसमें से? इसमें से सही है सी ऑप्शन, पर्यंक का जो है पलंग होगा। ये तत्सम और तद्भव की सही जोड़ी है। बाकी जो गलत हैं उनको मिला लेते हैं। सत्तू का क्या होना चाहिए? सत्तू होना चाहिए। घोटक का घोड़ा होता है और खरपर का जो है खोपड़ी होता है। अगला प्रश्न, दिशाएं ही जिनका वस्त्र है उन्हें क्या कहा जाता है? वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है, सीधा सा जो है आपके सामने दिया है, निश्चित रूप से आपको ये पता होगा। दिशाएं ही जिनका वस्त्र है उनको हम कहते हैं दिगंबर। दिगंबर मतलब जिनके दिशाएं ही जिनका वस्त्र है, और दिगंबर जो है जैन मुनियों के लिए भी जो है, उनकी जैन धर्म एक शाखा होती है, जैन मुनियों के लिए भी प्रयोग किया जाता है जो लोग वस्त्र नहीं पहनते हैं। तो दिशाएं ही जिनका वस्त्र है उन्हें हम दिगंबर कहते हैं।
विश्वंभर दिया था आपके में, विश्वंभर जो है विष्णु भगवान का पर्यायवाची है। पैगंबर को मैसेंजर या दूत कहा जाता है। दिक्पाल होता है कौन? जो दिशाओं का स्वामी होता है, दसों दिशाओं का स्वामी जो है उसको दिक्पाल कहते हैं। अगला प्रश्न, जिसका दमन करना कठिन हो, जिसका दमन करना आसान ना हो या कठिन हो, उसके लिए एक उपयुक्त शब्द क्या है? तो सही शब्द इसमें से क्या हो जाएगा? जिसका दमन करना कठिन हो यानी दुर्दमनीय। ये ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट है। बाकी पे विचार कर लेते हैं। अच्युत आपके सामने दिया हुआ था विकल्प में, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके, जिसको अपनी स्थिति से हटाया ना जा सके, उसको हम अच्युत कहते हैं। और दुर्गेय, जिससे कठिनाई से जाना जाए, दुर मतलब होता है कठिनाई या जो है बहुत ही कठिन तरीके से, और गेय का मतलब जो होता है जिसको जाना जाए, तो जिसे कठिनाई से जाना जा सके वो दुर्गेय हो गया। जो कठिनाई से समझ में आता है उसके लिए शब्द है दुर्बोध, क्योंकि बोध का मतलब होता है समझ। अगला प्रश्न, जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके उस वाक्य, उस इस वाक्य को एक शब्द में हम क्या कहेंगे? जो अपने कर्तव्य को निश्चय का निश्चय ना कर सके, उसको यही ना समझ में आ रहा हो कि उसे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, यानी एक ऐसी स्थिति जब उसका विवेक जो है शून्य हो जाता है, उसको क्या निर्णय लेना है उसमें जो है वो निर्णय नहीं ले पाता है, तो इस स्थिति को कहते हैं किंग कर्तव्य विमूढ़। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। वर्तनी में भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, इसलिए इसको लिख के अभी अभ्यास कर लीजिएगा, किंग कर्तव्य विमूढ़। या जिस इसका एक और भी जो है पूछा जा सकता है, जिसे अपने कर्तव्य का ज्ञान ना हो, यानी उसे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए किस परिस्थिति में, उसके लिए भी हम किंग कर्तव्य विमूढ़ का ही प्रयोग करेंगे। अब द्वंद्वग्रस्त आपके सामने एक शब्द था, यानी जो द्वंद्व में है वो द्वंद्वग्रस्त है। भ्रमित किसे कहेंगे? जो भ्रम में हो वो उसे भ्रमित कहेंगे। दुविधाग्रस्त कौन है? जो दुविधा में हो वो दुविधाग्रस्त कहलाएगा। अगला प्रश्न, स्वेद से उत्पन्न होने वाला, तो स्वेद का मतलब क्या होता है? पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, पसीना। स्वेद से उत्पन्न होने वाला या स्वेद से जन्म लेने वाला कौन हो गया? स्वेदज। यहाँ पर इसी तरह से अंडज का मतलब जो अंडे से जन्म लेना, मतलब पिंडज यानी पिंड से जन्म लेना, यानी जब जा आखिरी में इस प्रकार से लगा हो यानी उसका अर्थ होता है जन्म लेने वाला। तो अंडे से उत्पन्न होने वाला अंडज कहलाएगा, पिंड से उत्पन्न होने वाला पिंडज कहलाएगा। उभय यानी दोनों से उत्पन्न होने वाले के लिए एक शब्द है उभयज। अगला प्रश्न, खलवाट शब्द किस वाक्य के लिए उपयुक्त है? खलवाट। चारों ऑप्शंस को, चारों विकल्पों को ध्यान से पढ़िए और सही उत्तर देने का प्रयास कीजिए।
खलवाट शब्द किस वाक्य के लिए उपलब्ध है, उपयुक्त है? तो खलवाट जो है जिसके सिर पर बाल ना हो या दूसरे अर्थों में आप कह सकते हैं गंजा व्यक्ति, उसके लिए एक शब्द का प्रयोग होता है खलवाट। फिर उसके बाद जो है बाकी जो है जो विकल्प थे उन पे बात कर लेते हैं। वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले उसे हम क्या कहते हैं? अध्यूड़ा कहते हैं। पुत्री का पुत्र कौन होता है? दौहित्र कहलाता है। शिला पर खुदा हुआ लेख क्या कहलाता है? शिला लेख कहलाता है। अगला प्रश्न, ऐसी कन्या जिसके विवाह का वचन दिया गया हो, यानी जिसको आज की भाषा में कहेंगे कि इसकी इंगेजमेंट हो गई हो या इसकी सगाई हो गई हो, तो ऐसी कन्या जिसके विवाह का वचन दिया गया हो उसको कहते हैं वागदत्ता। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। और बाकी जो विकल्पों में तीनों शब्द हैं ये भी बहुत पूछे जाते हैं, इनको ध्यान से समझ लीजिए। नवोढ़ा किसे कहते हैं? जिस कन्या का अभी अभी विवाह हो यानी नवविवाहिता को हम नवोढ़ा कहते हैं। जिस स्त्री का पति पर विदेश गया हो, परदेश गया, उसे हम प्रोसित पतिका कहते हैं। और जिस स्त्री का पति विदेश से लौट आया हो उसे हम आगत पतिका कहते हैं। ये एक दूसरे के विलोम जैसे अर्थ रखते हैं। अगला प्रश्न, सुशील का विलोम शब्द क्या है? आसान प्रश्न है, आपके सामने ही उत्तर है, बहुत ही आसान है। सुशील का विलोम जो है इसमें से दुस्शील हो जाएगा। सुशील और श्लील ये क्या है? ये आपस में समानार्थी शब्द हैं। तो सुशील का दुस्शील हो गया या दुहशील भी इसे कह सकते हैं, जो संस्कृत में लिखा जाता है। अशिष्ट का विलोम शिष्ट हो गया, श्लील का विलोम अश्लील हो गया, और कुख्यात का विलोम जो है क्या हो गया? विख्यात हो गया। अगला प्रश्न, निषिद्ध का सर्वथा उपयुक्त विलोम शब्द इसमें से कौन सा है? निषिद्ध मतलब प्रोहिबिटेड, जो आपको इंग्लिश में समझाने के लिए प्रोहिबिटेड यानी निषिद्ध, जिसका निषेध किया गया हो, दूसरी भाषा में हम कह सकते हैं। तो इसका सबसे अच्छा विलोम शब्द क्या हो जाएगा? विहित, यानी जो है जिसका निषेध नहीं किया गया हो, जो उसमें समाहित हो, अंतर्निहित हो, विहित हो, तो निषिद्ध का जो है विहित हो जाएगा। निश्चित का विलोम अनिश्चित हो जाएगा, उचित का विलोम अनुचित हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से गलम गलत विलोम शब्द युग्म कौन सा है? अब सारे ऑप्शंस को देखिए, गलत कौन सा है पहले सही वाले देख लीजिए। पुरस्कार का विलोम तिरस्कार बिल्कुल ठीक है। मूक मतलब ज़्यादा बोलने वाला, सॉरी चुप रहने वाला, वाचाल का मतलब ज़्यादा बोलने वाला, तो ये करेक्ट हो गया। भूत का विलोम भविष्य होता है। प्रवेश का विलोम नवेश नहीं होगा, तो प्रवेश का विलोम क्या होगा? निकास होगा।
प्रवेश का मतलब इंटर होना, निकास का मतलब एग्जिट होना, ना कि नवेश। अब ये नवेश शब्द आपके सामने आ गया। नवेश के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। नवेश क्या है? किसी संख्या का नवेश उस संख्या को नौ से विभाजित करने पर, डिवाइड करने पर जो हमको शेषफल प्राप्त होता है उसे हम नवेश कहते हैं, यानी नवा भाग एक तरह से कह लीजिए। तो उदाहरण के लिए अगर 24 को 9 से हम डिवाइड करेंगे तो 6 मिलेगा, यानी 24 को अगर हम 9 से भाग देंगे तो जो शेषफल बचेगा वो कितना बचेगा? 6 बचेगा। इसी तरह से तिरसठ का नवेश जीरो होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या है? उत्कर्ष का विलोम आपको बताना है। तो उत्कर्ष का विलोम इसी में से आपके सामने दिया है अपकर्ष, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले इसकी थोड़ी सी और व्याख्या देख लेते हैं। तो उत्कर्ष का तो अपकर्ष हो गया, आकर्ष, अनुत्कर्ष और आकर्ष ये सभी भिन्न अर्थ प्रकट करते हैं और मोस्टली जो है ये कोई जो है हिंदी के विशेष शब्द नहीं है जिनके बारे में जो है कोई प्रचलित शब्द नहीं है। अगला प्रश्न, पंडित का विलोम क्या होता है? पंडित मतलब जो ज्ञानी हो, तो ज्ञानी यहाँ पर दिया हुआ यानी ये इसका नहीं हो सकता है। तो पंडित विद्वान भी इसका जो एक तरह से समानार्थी हो गया, तो पंडित का विलोम हो जाएगा मूर्ख, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विद्वान ज्ञानी जो है ये पंडित के ही समानार्थी शब्द हैं। वीर का विलोम क्या होगा? वीर मतलब जो है जो ब्रेव व्यक्ति है, तो इसमें बहादुर, महावीर ये सभी क्या हैं, इसके समानार्थी हैं। और वीर का जो विलोम हो जाएगा वो कायर हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और दुष्ट का विलोम क्या होगा? शिष्ट या सज्जन होगा, ये भी ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है EXAM में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से विशेष पद कौन सा है? विशेष यानी जिसकी विशेषता बताई जाती है, ऐसे संज्ञा या सर्वनाम शब्द जिसकी विशेषता बताई जाती है उन्हें हम विशेष शब्द कहते हैं। तो विशेष कौन सा है इसमें से? विशेष इसमें से है उमा। उमा क्या है? क्योंकि उमा एक नाम है इसलिए जो है ये विशेष है। कालिमा, अनुदीत और महिमा ये सभी क्या है? ये सभी विशेषण शब्द हैं, ना कि विशेष। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों में से विशेष कौन है? अब इनमें से हमको विशेष बताना है, तो इसमें से विशेष कौन सा हो जाएगा? इसमें से विशेष हो जाएगा आकाश। और आकाश का अगर हमको विशेषण बनाना हो तो क्या बनाएंगे हम? आकाशीय। ये इसका विशेषण हो गया जो आपको सामने ऊपर दिया हुआ है। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। आकाश का तो आकाशीय हो गया, आराध्य का क्या हो जाएगा? आराधना हो जाएगा विशेषण। आश्रित का विशेषण आश्रय हो जाएगा, सॉरी इनका विशेष जो है आराधना हो जाएगा और आश्रित का आश्रय हो जाएगा। उल्टा बोल दिया था मैंने। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष है? अब इसमें से भी आपको विशेष बताना है। तो इसमें से पौष्टिक, पाठकीय, भावुक, ये सभी क्या है? विशेषण है। विषाद जो है एक विशेष शब्द है। विषाद से जो है विशेषण क्या बनता है? विषण बनता है। ये जो है विषण दिया हुआ आपके सामने। बाकी जो है जो विशेषण है उनके विशेष जान लेते हैं। पौष्टिक की बात करते हैं। पौष्टिक बना है पुष्टि से, जो इसका विशेष हो गया। पाठकीय का पाठक हो गया, भावुक का भाव हो गया। अगला प्रश्न, एक तरह से सीधी सीधी परिभाषा दी है। जिस विकारी संज्ञा शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है, लिमिट होती है, उसे हम क्या कहते हैं, ये बताना है आपको। तो जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे हम विशेषण कहते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट होता है। मर्यादित होने का मतलब सीमित या लिमिटेड होता है। अगला प्रश्न, विशेषण शब्द का चयन कीजिए। ध्यान से देखिए इसमें से कौन सा विशेषण है। सरपंच, प्रपंच और पहुंच, ये विशेषण नहीं है, विशेष हैं। पांचवा जो है एक संख्यावाची विशेषण है, तो उस बी ऑप्शन जो है हमारा विशेषण शब्द है और ये एक निश्चित संख्या को प्रकट करता है, यानी एक जो है संख्यावाचक विशेषण है। और उसके भी भेदों में जाएंगे तो ये क्रमवाचक संख्यावाचक विशेषण है। अगला प्रश्न, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? अब इसमें से विशेषण नहीं है वो बताना है। भयभीत, निर्भीक, भीरु, ये सभी क्या है? ये जो है विशेषण है। भय का जो है, भय विशेषण नहीं है, भय विशेष है। भय का विशेषण हम क्या बना सकते हैं? भयानक बना सकते हैं। तो इसको ध्यान रखिएगा, भय से बनता है भयानक। भयभीत, निर्भीक और भीरु विशेषता वाले शब्द बताने वाले शब्द हैं, इसलिए ये विशेषण कहलाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आज के इस सेशन में हमने तीस प्रश्नों को हल किया, उनकी व्याख्या देखी और इनका जो है रिवीजन करते रहिए सारी सीरीज का, तो ये सब प्रश्न आपको तैयार हो जाएंगे, इसकी व्याख्या तैयार हो जाएगी। फिर आपको जो है हिंदी के लिए बहुत ज़्यादा जो है अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जब तक EXAM चलेगा, जब तक EXAM होगा, तब तक ये सीरीज अनवरत जारी रहेगी। मिलते हैं अगले सेगमेंट में। नमस्कार, धन्यवाद।